आदाब दोस्तों, मैं हूं एम ए वाजिद, आप देख रहे हैं Paigham TV. prime time में आज हम बात करेंगे अमेरिका की। सुपर पावर अमेरिका के फ्लोरिडा और दीगर छः रियासतों में आए तूफ़ान हेलन ने तबाही मचा दी है। यहाँ की अवाम कसीर तादाद में नकल मकानी करने पर मजबूर हो गई है। जिधर देखिए उधर पानी ही पानी नज़र आता है। ऐसे में तमाम इलाके ज़ेर आब आ गए हैं, तो वहीं ज़मीन का ताल्लुक़ सड़कों से ख़त्म हो चुका है। अब ये तूफ़ान किस कदर भयानक रहा होगा, ये जानने के लिए देखिए अमेरिका से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फ़ारूक की ये ख़ास रिपोर्ट। बदलते वक्त के साथ साथ जहां इंसानी रवैयों में तब्दीली आने लगी है, वहीं मौसम भी अपनी चाल बदलकर नए नए मिजाज अपनाने लगा है और हम हर मुस्बत चीज़ को खैराबाद कहकर आगे बढ़ने लगे हैं। बाज़ केसेस में तो हमने मुस्बत चीज़ों पर फातिहा पढ़ लिया है और दूसरी जानिब मनफी चीज़ों को बखुशी गले लगा रहे हैं। और कभी कभी तो हम मनफी बातों में ऐसी भरपूर दिलचस्पी लेते हैं जैसे खौफ लाहक हो कि कहीं महरूम न रह जाएं। तूफ़ानी आँख में ज़िंदगी बसर करने का शौक़ अब इंसानों पर जादू की तरह सर चढ़कर बोल रहा है। जिसे देखिए वो ज़्यादा से ज़्यादा ख़राबी को गले लगाना और अपनाना चाहता है। लोग हर मामले में गुंजाइश और सकत को भूलने की आदत अपना बैठे हैं और इसका नतीजा सिर्फ बर्बादी है। जिस राह पर हम बखुशी गामजन हैं वो बर्बादी के सिवा किसी और मंजिल पर हमें नहीं ले जा सकती। अब हमें यहाँ पर यह देखना भी ज़रूरी है कि इज़राइल का हिमायती अमरीका जो सुपर पावर कहलाता है, अपने गुरूर में इतना मगन है कि उसे सिवाय हथियार बेचने के और कोई राह नहीं सूझती। फ़लस्तीन के मासूम बच्चे और ख़वातीन पर हमला करते हुए इज़राइल ने साबित कर दिया कि यहूदी दुनिया की सबसे बुरी कौम है। हिटलर ने तो पहले इनके ताल्लुक से कह दिया था, फिर भी अमेरिका इसका हामी है। लेकिन हमने देखा तकरीबन 27 सितंबर से यहाँ हेलन तूफान ने तबाही मचा दी है। फ्लोरिडा में समुद्री तूफान ने तबाही मचा दी जो खैर खुदाबंदी है। तूफान इतना शदीद है कि मुसलसल बारिशों का सिलसिला जारी है और नशीबी इलाकों में पानी दाखिल होने के बाद घरों में दाखिल हो गया। मवासलाती निज़ाम दरहम बरहम होकर रह गया। आफत ज़दा इलाकों से बड़े पैमाने पर नकल मकानी को अव्वलीन तरजीह दी जा रही है, लेकिन पानी का बहाव तेज़ होने के कारण इमदादी कामों में उलझन दरपेश है। चार चार मीटर ऊंची लहरें और बाज़ मुकामात पर बारह फीट बुलंद लहरें अपनी ताकत का मुजाहरा कर रही हैं, जिसे देखकर अवाम पर हैबत तारी हो गई है। देखते ही देखते फ्लोरिडा के कई मुकामात ज़ेर आब आ गए हैं। जिधर नज़र दौड़ाई है उधर पानी ही पानी नज़र आता है। हेलन तूफान ने अमेरिका की छह रियासतों में तबाही मचा दी है, जिसकी वजह से कई अफराद लापता हो गए हैं। तूफान के बायस कैरोलिना में सैकड़ों सड़कें ज़ेर आब आ गई हैं। इंसानों का ज़मीन से राब्ता ख़त्म हो गया है। कई दिनों से यहाँ के बीस लाख से ज़्यादा अफराद बिजली से महरूम हैं, जबकि इस तूफान में मरने वालों की तादाद एक सौ पचास से ज़्यादा बताई गई है। इतनी बर्बादी के बाद अमरीका को इस तूफान के सामने हमने बेबस, लाचार और मजबूर पाया। मैं तो इसे हेलन तूफान बिल्कुल नहीं मानता, ना ही मैं इसे सुनामी कहूँगा, क्योंकि ये लहरों के पुरअसरार तमव्वुज से पैदा होने वाली तबाही नहीं, बल्कि फ़लस्तीन और दीगर मुस्लिम ममालिक में बेमौत मारे जाने वाले शहदा के लवाहिकीन के ये आंसू हैं जो बरसों खतरा खतरा बहते जमा होते रहे। ज़मीन की तह तक देख लेने का दावा करने वालों ने इन पर ध्यान देने के बारे में नहीं सोचा। इन आंसुओं को गज़ब और कहर बनकर आगे बढ़ने का इंतज़ार था। जो ही उन्हें हुक्म मिला, उन्होंने अपनी भरपूर नफरत और गुस्सा निकालने में कोई कसर न छोड़ी और वो सब हो गया जिसके बारे में अमेरिका ने कभी सोचा भी न था। मैं तो यहाँ यही कहूँगा कि तूफ़ान को मामूली न समझा जाए। आहों, सिसकियों और आंसुओं का तूफ़ान मामूली हो भी नहीं सकता।